अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, बहुत अच्छे होंगे, बहुत फिट होंगे एंड अपनी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ तो कर ही रहे होंगे। इसी बेसिस पर हमने कुछ स्टार्टअप स्टार्ट किया है। देखिए, बिज़नेस रिलेटेड जिसका बिज़नेस है वो बहुत कम लोग जुड़े हैं हमारे साथ। मुझे तकरीबन चाहिए थे पंद्रह से दस लोग, ताकि उन लोग का मैं जब स्टोरी पे रखूँ, प्रमोशन भी होगा उन लोग का, ताकि मैं उन लोग का जब स्टोरी पे रखूँ तो आप लोग वहाँ से पिक लेके पिकअप लो, स्टोरी से आप लोग वो चीज़ें लो एंड आप अपनी स्टोरीज़ पर या अपने जहाँ पर भी आप लोग उसको सेल करना चाहते हो या आप बिज़नेस खड़ा करना चाहते हो उसी बेसिस पर, तो वो भी होना चाहिए ना। मैं ट्राई कर रही हूँ। देखिए, जो जो बिज़नेस कर रहे हैं उन तक ये वीडियो पहुँचना बहुत ज़रूरी है। मैं रिक्वेस्ट करती हूँ जिनका छोटा मोटा बिज़नेस है, जो लड़कियाँ कपड़े का काम कर रही हैं, जो बुरखे का काम कर रहे हैं, जो कुछ भी छोटा बड़ा काम कर रहे हैं, उन सभी से रिक्वेस्ट है कि वो मेरे साथ जुड़े, मेल करे, या फिर मेरी second ID it's me Fareen safeda07 वो वाली आईडी पर आप डीएम कर सकते हैं, मैं आपको आंसर दूंगी श्योरली। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अच्छे हो गए ना? तो मैं आज आपको एक छोटा सा किस्सा सुना रही हूँ। मैंने सुना ना तो मुझे ऐसा हुआ कि आपको मुझे सुनाना चाहिए। कब से आ, मेरा मन था कि मैं आप सभी को सुनाऊँ। ये अम्मी का आवाज़ है। My mom was like क्योंकि हमारे यहाँ पे बाजू वाले बच्चे जो रहते हैं वो पता नहीं इतना शोर मचाते। तो सुनिए, <laughs> हाँ, अम्मी के रिलेटेड ही किस्सा है, तो प्यार से ध्यान से एकदम मन लगा के सुनना। अम्मी, you know, अम्मी और अल्लाह, ये दो का, ये दो के बीच का है ना, मैं आपको अभी यहाँ फासला दिखाती हूँ। मैंने आज जो किस्सा सुना उसके बाद की बात बता रही हूँ, तो प्यार से एकदम ध्यान से सुनना, प्यार से तो नहीं, एकदम ध्यान से सुनना। उससे पहले ये वीडियो को लाइक कर देना। तो सुनिए, आपकी अम्मी जब आपको स्कूल से लेने आती हैं, आपकी अम्मी आपको लेने आए हैं आ, कि चलो बेटा गाड़ी में बैठ जाओ, तो आप कभी भी उनसे स, आ, मतलब आर्ग्यू करते हो या आप उनसे कभी भी सवाल पूछते हो कि हम कहाँ जाने वाले, कि आप मुझे कहाँ ले जा रही हो, आप क्यों ले जा रहे हो? हम कभी भी सला, सवाल नहीं करते। हमको पता है हमारी अम्मी सेफ जगह पर लेके जाएगी जहाँ पे सेफ है। ना ही तो हम बा, बारी वगैरह तोड़ के, कार में हो तो बारी वगैरह तोड़ के भाग जाते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। अम्मी जहाँ भी ले जाते हैं, हमें अम्मी पर क्या है ट्रस्ट है, अम्मी पर क्या है हमें भरोसा है, अम्मी पे क्या है कि नहीं मेरी अम्मी जहाँ भी ले जाएंगे वो सही सही जगह पे ले जाएंगे। तो हम अम्मी पे कैसा भरोसा करते हैं, आग बंद करके कि नहीं मेरी अम्मी। तो ये बात है। तो अल्लाह भी ऐसे ही है, जैसे हमारी अम्मी है अल्लाह भी वैसे ही। अगर हम कुछ मुसीबत में है, अगर हम ऐसे ऐसी ऐसी हालात, ऐसी कंडीशन में जहाँ से निकल पाना बहुत मुश्किल है, जहाँ से बाहर आना बहुत मुश्किल है, जहाँ से जहाँ से वापस पिकअप लेना बहुत मुश्किल है, लेकिन हमेशा याद रखना कि आपकी अम्मी से कहीं ज़्यादा, सित्तेर माओ से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला मेरा रब अल्लाह सुबहान व तआला, अल्लाह सुबहान व तआला ने कभी भी हम उसके बंदों को, कभी भी उसके बंदों को जब भी, भी रोता देखा है तो कभी भी ये नहीं कहा कि मैं मेरे बंदों को खाली हाथ भेजूंगा। उस रब ने, उस रब ने तुम्हें इतनी चीज़ें अता की, इतनी चीज़ें अता की है कि तुम उसका शुक्र अदा बिल्कुल नहीं कर सकते। हमें पता ही नहीं है कि हमारे पास कितना कुछ है, बस हम ये ये तलाश में हैं कि हमें और ज़्यादा चाहिए या हमें और सुकून चाहिए। देखिए, सुकून देने वाली ज़ात बेशक अल्लाह की, लेकिन तुम सुकून नमाज में ढूंढो, तुम सुकून कुरान में ढूंढो, तुम सुकून तुम्हारी तिलावतों में ढूंढो, बेशक तुम एक दिन ज़रूर कामयाबी हासिल होगी। कामयाबी का सबसे पहला जो रास्ता बताऊं तो वो नमाज है। नमाज आपको कामयाबी की ओर लेके जाएगी। जिसने नमाज छोड़ी, जिसने नमाज का रुख मोड़ दिया, जिसने नमाज से मुंह मोड़ लिया, वो बेशक बेशक नाकाम होने वाला है दुनिया में ही। मैं आप सभी से बहुत तहे दिल से रिक्वेस्ट करने जा रही हूँ, बहुत रिक्वेस्ट कर रही हूँ मैं दिल से कि रमज़ान आ रही है, रमज़ान आ रही है, please I am requesting you, एक भी नमाज मत छोड़िए। नमाज नमाज आपको बुलाती है रोज़, अजान आपको मतलब हम हम हमको हमारे कान में अजान का आवाज़ जाता है, ये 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 बताता है कि आपको मस्जिद जाना है। हमारे कान में आवाज़ आता है फिर भी हम नहीं जाते। अल्लाह ने बुलाया फिर भी हम नहीं जाते। अल्लाह ने बुलाया। नमाज को किसने बुलाया? नमाज की नमाज पढ़ने किसने बुलाया तुम्हें? अजान जब हुई तो नमाज पढ़ने किसने बुलाया? अल्लाह ने बुलाया। ये सोच कर जाओ प्लीज़ प्लीज़। थोड़ा मतलब रमज़ान आ रही है, थोड़ा मतलब अपने आप को रास्ते पर लाने की कोशिश करो। मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ सभी से, शायद हम सब मिलकर ये कोशिश करें कि हमारी नमाज ना जाए, तो इंशाअल्लाह कभी भी मतलब कुछ चीज़ें जो हमारे साथ हो रही है, हमें कामयाबी नहीं मिल रही, हमें जॉब नहीं मिल रही, हमें हमारी सक्सेस बीच में अटकी है, हमें मुसीबतें हैं, तो वो सारी हल हो जाएगी। तो जैसे अम्मी पर भरोसा रखते हो वैसे अल्लाह पर भी भरोसा रखो कि उस रब ने जो तकलीफ़ें दी हैं वो बेशक एक दिन हल होगी, लेकिन आपको नमाज छोड़नी नहीं है। आपको अल्लाह पे तो जो तवक्कुल है।
वो छोड़ना नहीं है। तवक्कुल ये है कि ए, एक होता है ना यकीन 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 बहुत बड़ी चीज़ है। जिस दिन ये यकीन टूट जाता है आप टूट जाते हो, आप टूट जाते हो, आप नमाज भी नहीं पढ़ते हो। यकीन बनाए रखो। बस मेरा यही बात है, तवक्कुल तवक्कुल, यकीन एंड दूसरी एक बात कि हमें हमा हमें अपने आप को बदलने के लिए, हमारी ज़िंदगी को बदलने की नमाज का रास्ता पकड़ना है। रमज़ान आ रहा है, मैं सभी से रिक्वेस्ट करूँगी कि वो सभी लोग बस ये छोटी सी स्टोरी जो सुनी है अम्मी की, तो अम्मी पे जैसा भरोसा है Allah पर भी वैसा भरोसा रखिए कि जब तुम नमाज सही से पढ़ने लग जाओगे Allah भी तुम्हारी ज़िंदगी सही से करने लग जाएगा इंशाअल्लाह। दुआओं में याद रखिएगा and remember me in your prayers and please जो भी बिज़नेस करना चाहते हैं, जिनका बिज़नेस है वो मेरे साथ जल्द से जल्द जुड़े। इंशाअल्लाह हम सभी को काम देने की कोशिश ज़रूर करेंगे। Allah हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा।